Okay, so hello everyone, welcome to IFAS and a very good morning to all of you. तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि आप लोगों के लिए जो हम लोगों ने CSIR NET के लिए स्पेशली जो all India free mock test arrange करवाया है या फिर कंडक्ट करवाने जा रहे हैं, तो उसके लिए आपको register as well as login कैसे करना पड़ेगा एंड उसके बाद करने के बाद आप कैसे इस टेस्ट को दे सकते हो, मतलब टेस्ट में आप अपेयर कर सकते हो। तो उसके लिए ये वीडियो है, बहुत ही शॉर्ट वीडियो होने वाला है, फटाफट से देख लेना। फर्स्ट ऑफ ऑल ये how to register for a mock test, जैसे ही आप हमारा ऐप जो है या फिर जो हमारा website है I F S online dot com, उस website में जाने के बाद आपको रजिस्टर करना होता है, ठीक है। रजिस्टर करने के बाद जैसे आप रजिस्टर कर लोगे, फिर से जब आप उसी ऐप को या फिर उसी जो website है website को ओपन करोगे, ओपन करने ओपन करने के बाद आपके पास एक ऐसा इंटरफेस आएगा जहाँ पे आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है कि एक विथ फोटो एंड यहाँ पे आपको राइट में, यहाँ पे इस जगह पे आपको यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। लॉगिन जैसे ही आप क्लिक करोगे उसके ऊपर, लॉगिन क्लिक करने के बाद, लॉगिन जैसे ही आप क्लिक करोगे, लॉगिन क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसा आएगा कि वेलकम टू IFAS, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है आपको, एक तो पहले अगर आपने रजिस्टर नहीं किया है तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डाल के रजिस्टर करना पड़ेगा। रजिस्टर करने में रजिस्ट्रेशन के लिए कुछ कुछ बेसिक डिटेल्स आपको भरना पड़ता है, तो वो आप फिलअप कर दोगे। करने के बाद जैसे गेट स्टार्टेड करने के बाद आपका जैसे रजिस्टर हो जाता है, फिर जब आप ऐप को ओपन करोगे तब आपके पास एक ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा जहां से आप लॉगिन कर सकते हो। तो जैसे आप लॉगिन में क्लिक करोगे, लॉगिन में क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसा एक पेज ओपन होगा जहां पे आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वहां पे आपको मोबाइल नंबर डालना पड़ेगा। डालने के बाद आपको सेंड ओटीपी में क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप सेंड ओटीपी में क्लिक करोगे उसके बाद आपके पास ऐसा एक पेज में रिडायरेक्ट किया जाएगा जिस पेज में आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी आने वाला है। तो उस ओटीपी को यहाँ पे पुट करके वेरीफाई ओटीपी करना है, ठीक है। जैसे आप वेरीफाई ओटीपी कर दोगे उसके बाद आपके पास एक ऐसा टाइप ऑफ इंटरफेस ओपन होगा जिस इंटरफेस में आपको कहाँ पे जाना है ये ध्यान से देखना। यहाँ पे काफी सारे ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहा है, राइट। तो इसमें मैं इधर से दिखा देता हूँ, यहाँ पे जो ऑप्शन है इसमें से लर्न लर्न फ्री जो ऑप्शन है, लर्न फ्री जो ऑप्शन है, इस ऑप्शन पे जाके आपको क्लिक करना पड़ेगा। बाकी किसी भी ऑप्शन पे नहीं, ना होम पे, ना माई कोर्स, ना ऑल कोर्सेज में, सिर्फ और सिर्फ आप यहाँ पे लर्न फ्री में जाओ। जैसे आप लर्न फ्री में क्लिक करोगे आपके पास टोटल ऐसे चार पॉइंट आपको देखने को मिलेगा, चार हेडिंग आपको देखने को मिलेगा, unit test, mock test, previous exam paper and scholarship test. तो हम लोग ये जो Free Mock Test करवा रहे हैं तो इसीलिए आपको यूनिट टेस्ट नहीं जाके मॉक टेस्ट में जाके क्लिक करना पड़ेगा। ये चीज़ अच्छे से ध्यान देना। मॉक टेस्ट में जाके जैसे क्लिक करोगे फिर आपके पास ऐसा एक ड्रॉप डाउन आ जाएगा, mock test question as well as जो ड्यूरेशन है उसका। एंड देन यहाँ पे जो स्टार्ट नाउ जैसे ही है, जैसे आप स्टार्ट नाउ पे क्लिक करोगे आपका जो एग्जाम है उसके लिए इंस्ट्रक्शन पेज ओपन हो जाएगा। इंस्ट्रक्शन पढ़ के जैसे आप रेडी टू स्टार्ट करोगे या फिर जो भी ऑप्शन वहाँ पे आ जाते हैं कि आई एडमिट एंड ऑल और आई एग्री एंड ऑल, जैसे ही करोगे आपका जो एग्जाम है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल हो, आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे करना है।
तो फिर से मैं एक बार और एक बार बता देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक बार रजिस्टर कर लो पहले गेट स्टार्टेड से, सॉरी आप एक बार यहाँ से रजिस्टर कर लो। रजिस्टर अगर कर लिया है उसके बाद फिर सेम जैसे पेज ओपन करोगे आपके पास लॉगिन का ऑप्शन आएगा। जैसे आप लॉगिन करोगे, लॉगिन करने के बाद फिर आपको रजिस्टर मोबाइल नंबर से वही मोबाइल नंबर यहाँ पे पुट करके सेंड ओटीपी करना पड़ेगा। फिर सेंड ओटीपी के बाद यहाँ पे आपको ओटीपी जो है वो वेरीफाई करना पड़ेगा। एंड वेरीफाई करने के बाद जो हमारे होम पेज में आपको रिडायरेक्ट किया जाएगा वहाँ पे आप लर्न फ्री में चले जाओ। लर्न फ्री में जाके यहाँ पे जो मॉक टेस्ट ऑप्शन है, मॉक टेस्ट ऑप्शन को क्लिक करो एंड देन एग्जाम जो है वो स्टार्ट नाउ कर दो। बस आपका एग्जाम जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। I hope this video will be beneficial for you. Thank you everyone, thank you so much and happy learning.